आज फिर से हम दोबारा इसके बारे में बात करते हैं कि Grammar क्या होता है। दोस्तों, Grammar is a set of rules that govern a language. दोस्तों, आ, पिछले एपिसोड में भी हमने बताया था what is grammar. Grammar is a set of rules that govern a language. किसी भाषा को अनुशासित करने के लिए जो नियम होते हैं उसे व्याकरण कहते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं जो, uh, there are five types, uh, parts of English grammar. There are five parts of English grammar. अंग्रेजी व्याकरण के पांच भेद होते हैं। Orthography जिसे हम वर्ण विचार कहते हैं, दूसरा है Etymology जिसे हम शब्द विचार कहते हैं, तीसरा है Syntax जिसे हम वाक्य विचार कहते हैं, फोर्थ में है punctuation जिसे हम चिन्ह विचार कहते हैं, और फिफ्थ में है आपका Prosody जिसे हम छंद विचार कहते हैं। तो दोस्तों, I might be able to say what is orthography. Let us discuss orthography. Orthography होता क्या है दोस्तों? बी अ गुड लिसनर, अपने आप को एक अच्छा श्रोता बनाए। Orthography क्या है इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। Orthography is the part of English grammar in which we study the alphabet, origin of letters, use of letters, sounds of letters and spelling rules. दोस्तों, अपने दिमाग में ठूस डालिए कि Orthography वर्ण विचार अंग्रेजी भाषा का वह प्रभाग है जिसमें वर्णमाला, अक्षर की उत्पत्ति, अक्षर के प्रयोग, अक्षर की ध्वनि, अक्षर की हिज्जे संबंधी नियमों का अध्ययन करते हैं। दोस्तों, आपको पता होगा कि Orthography में हम लोग अल्फ़ाबेट के बारे में अध्ययन करते हैं, वर्णमाला के, अंग्रेजी वर्णमाला के बारे में अध्ययन करते हैं, अक्षर, अक्षर की उत्पत्ति के बारे में अध्ययन करते हैं, ओरिजिन ऑफ लेटर्स के बारे में अध्ययन करते हैं और यूजेज ऑफ लेटर्स के बारे में अध्ययन करते हैं, साउंड्स ऑफ लेटर्स के बारे में, ध्वनि का जो, आ, अक्षर का जो ध्वनि है उसके बारे में अध्ययन करते हैं और स्पेलिंग रूल्स के बारे में भी अध्ययन करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि, आ, वोवेल्स होते हैं, कंसोनेंट्स होते हैं, है ना, लेटर्स जो अल्फ़ाबेट होते हैं, अल्फ़ाबेट का अध्ययन करते हैं, अक्षर के साउंड का अध्ययन करते हैं, स्पेलिंग रूल्स का अध्ययन करते हैं, ओरिजिन ऑफ लेटर्स का अध्ययन करते हैं ऑर्थो-, Orthography के अंतर्गत। हम बात करेंगे अब Etymology, दूसरा पार्ट जो इंग्लिश Grammar का है Etymology, जिस-, जिसका मतलब होता है शब्द विचार। इटीम का मतलब होता है वर्ड और लोजी, लोजी का मतलब होता है स्टडी, मतलब इसको हम वर्डोलॉजी भी कह सकते हैं या वर्ड स्टडी भी कह सकते हैं। अर्थात Etymology का दूसरा नाम होगा वर्ड स्टडी या वर्डोलॉजी। दोस्तों, Etymology is the part of English grammar in which we study the origin of words, historical development of words and usage of words and niceties. Etymology शब्द विचार व्याकरण का वह प्रभाग है जिसमें शब्द की उत्पत्ति, शब्द के ऐतिहासिक विकास एवं शब्द, शब्द के प्रयोगों में सूक्ष्म अंतर का अध्ययन करते हैं। शब्दों में जो सूक्ष्म अंतर है उसका अध्ययन करते हैं और शब्द के विकास का ऐतिहासिक विकास, एक शब्द का इतिहास कैसा है, ऐतिहासिक विकास कैसे हुआ है और शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। जैसे यहाँ पर देख लीजिए क्लासिफिकेशन, क्लास जो है, क्लास का मतलब ग्रुप होता है और एफ वाई जो है वो, अ, बनाना होता है और एसन का मतलब होता है स्टेट, दशा। उपरोक्त शब्द का अर्थ है किसी व्यक्ति या वस्तु को एक समूह में बांटना या कहे तो वर्गीकरण। इस शब्द के ऐतिहासिक विकास की व्याख्या करते हैं। क्लास शब्द लैटिन भाषा के क्लासिस शब्द से आया है और जिसका मतलब होता है, अ, लैटिन के ही फेयर्स टू मेक से बना है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि हम शब्द के इतिहास, शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, इसका जब अध्ययन करते हैं तो समझ लो ETYMOLOGY का अध्ययन हम लोग करते हैं। दोस्तों आपको पता होगा कि ETYMOLOGY के बाद आ जाता है आपका Syntax, punctuation. अगले एपिसोड में हम Syntax की चर्चा और punctuation और Prosody की चर्चा करेंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद।